नमस्कार दोस्तों, AmbedkarNama के बारहवें एपिसोड में आप सबका स्वागत है। छः से लेकर नौ एपिसोड एपिसोड तक हमने भारत में साइमन कमीशन के आगमन, भारत में विरोध प्रदर्शन, अंबेडकर साहब का साक्षात्कार, तमाम इस मुद्दे से लेकर और प्रथम गोलमेज सम्मेलन के प्रोसीडिंग की शुरुआत, उद्घाटन भाषण तक बात की थी। आज उससे आगे हम चर्चा करेंगे। जब प्रोसीडिंग प्रोसीडिंग शुरू हुई, कार्रवाई शुरू हुई, तब <clears throat> राजे महाराजे जो ब्रिटिश प्रतिनिधि से लेकर और जितने और प्रतिनिधि थे, उनके व्याख्यान के बाद, भाषण के बाद सबकी नज़र दुनिया की एक खास व्यक्ति की ओर टिकी थी। दुनिया के इतिहास में पहली बार इतने बड़े मंच पर वंचित जमात के लोगों की बात रखने के लिए वो व्यक्ति बोलने वाला था, उसकी आवाज़ को रखने वाला था। भव्य शालीनता, आत्मविश्वास, चिंगारी युक्त आंखें, कसे हुए ओठ के साथ वो व्यक्ति खड़ा हुआ। वह व्यक्ति अपने आत्मविश्वास, नैतिक और मानसिक बल के आधार पर फर्श से लेकर अर्श तक पहुंचा था। उनचालीस वर्ष, थर्टी नाइन ईयर्स, उनचालीस वर्ष का वो नौजवान वैसी सभा में अपनी बात रखने वाला था जिसमें राजे महाराजे, रजवाड़े, लीगल डिग्नेटरीज, बड़े बड़े न्यायविद बैठे हुए थे जो विभिन्न हित समूहों का प्रतिनिधित्व कर, कर रहे थे। उस सभा में अंबेडकर को उस सभा में उस व्यक्ति को पढ़ाने वाले स्कूल के शिक्षक भी मौजूद थे और अमेरिका जाने के लिए जिन्होंने स्पॉन्सर दी थी बड़ौदा महाराज, वो भी मौजूद थे। सबकी निगाहें उस व्यक्ति की तरफ थी, लेकिन वह व्यक्ति तनिक भी विचलित नहीं था, थोड़ा भी घबराहट नहीं। उन्हें क्या करना है, क्या बोलना है, कैसे बोलना है, कब बोलना है, पूरी तय मुकम्मल तैयारी के साथ वह व्यक्ति खड़ा हुआ। उस सभा में ब्रिटिश प्रीमियर मैकडोनाल्ड और भारत के जो प्रतिनिधि थे एम एन जोशी को छोड़कर कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं था जो गरीबी को जिसने देखा हो, गरीबी के विभत्स रूप को देखा हो। उस मुकाबले, उस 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 अधिवेशन में, उस कॉन्फ्रेंस में बड़े बड़े विद्वान पंडित थे, लेकिन अकादमिक जगत में जो फॉर्मल जो डिग्री ट्रेनिंग की दुनिया है, अकादमिक जगत में उस व्यक्ति से ज़्यादा पढ़ा लिखा आदमी, डिग्री प्राप्त आदमी उस सम्मेलन में नहीं था। दो दो पीएचडी, एक अमेरिका से और एक इंग्लैंड से, और वह व्यक्ति थे भारत के करोड़ों वंचितों की आवाज़ डॉक्टर बी आर अंबेडकर। वो जब खड़े हुए, उन्होंने कहा, शुरू की, कि मैं इस सम्मेलन में भारत की आबादी के वन फिफ्थ पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट कर रहा हूं, भारत की आबादी के पांचवें हिस्सा को रिप्रेजेंट कर रहा हूं, और वह आबादी ब्रिटेन और फ्रांस की आबादी से बड़ी है, लेकिन फिर भी हम दास और अर्धदास से बदतर स्थिति में रहने के लिए मजबूर हैं। उन्होंने कहा कि भारत के अस्पृश्य भी, डिप्रेस क्लास के लोग भी सरकार को बदलना चाहते हैं। यह ब्रिटिश हुकूमत के सामने एक खुली चुनौती थी, which surprise the all delegates. सब लोग अचंभित होकर देख रहे थे कि अंबेडकर क्या कह रहे हैं। अंबेडकर ने ब्रिटिश हुकूमत के पूर्व और ब्रिटिश हुकूमत के दौरान अस्पृश्यों की स्थिति पे तुलना करते हुए ब्रिटिश हुकूमत पे कई सनसनीखेज सवाल उठाए, तीखे प्रहार किए। उन्होंने कहा कि instead of marching ahead we are marching time, कि हम लोग समय के साथ आगे बढ़ने की बजाय हम लोग समय काट रहे हैं। उन्होंने कुछ सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि ब्रिटिश हुकूमत से पहले हम लोग घृणित समझे जाते थे, गांव के तालाब से हम पानी नहीं पी सकते थे, मंदिर और अन्य सार्वजनिक स्थलों पर हमारा प्रवेश निषिद्ध था, हम जा नहीं सकते थे, फौज में हमारी बहाली हो नहीं सकती थी। क्या ब्रिटिश हुकूमत ने इस समस्या के समाधान के लिए कोई उपाय किए, कोई कानून बनाए? 150 वर्ष के ब्रिटिश हुकूमत के दौरान हमारे उत्थान के लिए, डिप्रेस क्लास के उत्थान के लिए क्या कार्य हुआ, ये बात ब्रिटिश हुकूमत बताए। इस यह बात सुनते ही जो ब्रिटेन के प्रतिनिधि थे एक दूसरे का चेहरा देखने लगे। It was absolutely surprising element in Ambedkar speech कि इस सबको लगा था कि इस तरह से अटैक नहीं होगा ब्रिटिश हुकूमत पर, ठीक है। तो इसके आगे उन्होंने कहा कि यह सरकार जानती है कि पूंजीपति मजदूरों का शोषण कर रहे हैं, जमींदार किसानों का खून चूस रहे हैं, सामाजिक बुराई चारों तरफ व्याप्त है, लेकिन क्या इस पे कोई कानून बना, कोई सुधार के अभियान चलाए गए सरकार की ओर से, ब्रिटिश हुकूमत की ओर से? अंबेडकर ने अपने भाषण में ब्रिटिश हुकूमत को ललकारा। उन्होंने कहा, इसलिए ये सब समझने की ज़रूरत है कि जो लोग कहते हैं सिर्फ कि अंबेडकर जो है सिर्फ ब्रिटिश हुकूमत के साथ से, उनके साथ सब में हाँ में हाँ मिलाते थे, ये सब गलत बात है, फैक्चुअली इनकरेक्ट है। लोग पढ़ते नहीं हैं, सिर्फ अफवाह फैलाते हैं, इसलिए पढ़ा जाना ज़रूरी है कि इस सम्मेलन First Round Table Conference में वो ब्रिटिश हुकूमत को ललकार रहे थे, चुनौती दे रहे थे। उन्होंने ललकारा, कहा कि हम ऐसी सरकार चाहते हैं जो किसी वर्ग और जाति विशेष के लिए नहीं बल्कि पूरे देश के हित में, पूरे देश की जनता के हित में काम करे। हम ऐसी सरकार चाहते हैं जिसको यह पता हो कि कहाँ तक उनकी बात मानी जाएगी और कहाँ से प्रतिरोध शुरू होगा। ऐसी सरकार, हमें ऐसी सरकार चाहिए जो सामाजिक आर्थिक सुधार के लिए कानून बनाने से घबराए नहीं, हिचके नहीं। उस सम्मेलन में सारे लोगों ने, अंबेडकर से पहले जितने वक्ता थे उन्होंने डोमिनियन स्टेटस की मांग की थी, स्वशासन प्रणाली की, स्वायत्त प्रणाली की। अंबेडकर ने उन, उनको इसमें सहमति दी, उनकी मांगों को जायज़ ठहराया। उन्होंने कहा कि हम डोमिनियन स्टेटस चाहते हैं, लेकिन एक सवाल कि जब डोमिनियन स्टेटस मिल जाएगा तो उसमें डिप्रेस क्लासेस की क्या स्थिति होगी, हम कहाँ होंगे उस डोमिनियन स्टेटस में। ये सवाल उन्होंने उठाया। उन्होंने कहा कि भारत का समाज है ऊपर से नीचे तक स्तरीकृत, स्ट्राटिफाइड सोसाइटी है, खंड खंड में बटा हुआ है, जिसमें बंधुत्व और समानता का सिद्धांत नहीं है, मुश्किल है। यही नहीं, जो राजनीतिक नेतृत्व जिनके हाथ में है वो भी जातिवाद की बुराइयों को दूर करने में सक्षम नहीं है। इसलिए जब तक राजनीतिक शक्ति हमारे हाथ में नहीं आती तब तक हमारा, हमारी समस्याओं का समाधान संभव नहीं, हमारी मुक्ति संभव नहीं। नोट कीजिएगा, आजकल हमारे बहुत सारे साथी एक ही दिन में पूरी दुनिया पलट कर देते हैं कि भाई सर्टिफिकेट बांटने लगते हैं कि मैं अम्बेडकरवादी हूँ, दूसरा नहीं है, कोई छदम है, आपने ऐसे बोल दिया, ये बोल दिया, एक हज़ार समस्या लेके एक साथ कूदने लगते हैं और एक दूसरे को सर्टिफिकेट बांटने लगते थे। जिस समय अंबेडकर यह बात बोल रहे थे उस समय हजारों समस्याएं अस्पृश्यों की, दलितों की, पिछड़ों की, तमाम लोगों की समस्याएं, हजारों समस्याएं रही होंगी, लेकिन सिर्फ वो फोकस कर रहे थे एक समस्या पर कि हमको पॉलिटिकल लिबरेशन चाहिए, राजनीतिक शक्ति चाहिए, और राजनीतिक शक्ति जब मिलेगी, उनकी यह समझ थी, तब हम बहुत सारी समस्याओं का निदान कर सकते हैं। कहते हैं ना कि पानी को लोहे से काटते हैं कंसंट्रेशन लेवल हाई करके। तो ज़िंदगी में कभी सफल होना हो, किसी आंदोलन को, किसी काम को सफल कराना हो, तो एक हज़ार एजेंडा एक साथ मत लीजिए, एक समय एक ही एजेंडा लीजिए और उसी पे, उसी पे लगे रहिए। कहते हैं ना लोहा गर्म है मार दो हथौड़ा, ये नहीं, आप ये कहिए कि लोहा यदि ठंडा है तो इतना हथौड़ा मारेंगे कि लोहा गर्म हो जाएगा, तब जाके आपको सफलता मिलेगी। ये Dr Ambedkar यहाँ कर रहे थे कि मुझे पॉलिटिकल अधिकार चाहिए। उन्होंने आगे कहा कि डिप्रेस क्लास के लोगों ने बहुत इंतजार किया, लेकिन अब कुछ मिरेकल होने वाला है, कुछ चमत्कार होने वाला है।
ब्रिटिश शासन को, हुकूमत को ललकारते हुए उन्होंने कहा कि जब तक बहुसंख्यक जनता स्वीकार नहीं करती किसी संविधान को, तब तक वो संविधान लागू नहीं हो सकता। वह समय चला गया जब आप इच्छा जाहिर करते थे और भारत की जनता मान लेती थी, वो समय चला गया। ये चैलेंज कर रहे हैं ब्रिटिश हुकूमत को। The consent of the people required, not the accident of logic. सिर्फ तर्क वितर्क करके आप संविधान बना लेंगे, हुकूमत चला लेंगे, ऐसा होगा नहीं। लोगों की सहमति, people, people's consent is very much important, और वो आपको लेना पड़ेगा, ये ज़रूरत है। और उन्होंने कहा कि यदि आप चाहें तो यह संभव है। ये सारांश है ये उनके भाषण का। ज़्यादा डिटेल्स के लिए आप Ambedkar's writing in English volume 17 part 1 63 number page से आगे आप बढ़ के इसको देख सकते हैं। अंबेडकर साहब का यह भाषण एक निर्भीक और शक्तिशाली आलोचना था ब्रिटिश हुकूमत का, जिसका प्रभाव उस सम्मेलन के अंदर भी पड़ा, उस सम्मेलन के बाहर भी पड़ा। अंबेडकर का भाषण सुनने के बाद बड़ौदा महाराज जब अपने घर आए तो उन्होंने अपनी महारानी से, अपनी पत्नी से कहा कि अंबेडकर के ऊपर जितने हमने प्रयास किए, जो हमने खर्च किए, वो सारा वसूल हो गया, सारा वापस मिल गया। और मैं आपको ये बता दूं कि यह, ये जो, ये करीब आठ साल बाद अंबेडकर और बड़ौदा महाराज की ये मुलाकात हो रही थी। न्यूज़पेपर्स ने बहुत सारे रिपोर्टिंग्स की, देश के अंदर भी देश के बाहर भी। उस पर हम सेपरेट एपिसोड करेंगे कि न्यूज़पेपर का क्या रोल था। लेकिन कुल मिला जुला कर ये भाषण को देखेंगे तो इसके दो तीन इंपॉर्टेंट पहलू हैं। पहला कि इस गोलमेज सम्मेलन के पहले जो विमर्श का दायरा था वो हिंदू मुस्लिम प्रश्न तक सीमित था। अब उसमें एक थर्ड एंगल आ गया, तीसरा एंगल आ गया। वो एंगल था डिप्रेस क्लासेस का। डिप्रेस क्लास को पहली बार समानता के आधार पर इसमें शामिल होने, अपनी बात रखने का अवसर मिला था। इस दृष्टिकोण से जो डिप्रेस क्लास का मूवमेंट है, अस्पृश्यों का आंदोलन है, ये लैंडमार्क है, ये ऐतिहासिक है, ये गोलमेज सम्मेलन। चर्चा पूरी होने के बाद भावी संविधान के लिए और भारत की राजनीतिक गतिविधि देख रेख के लिए नाइन, नौ उप समितियां बनी।
नौ उप समितियां बनी और उसमें से एक समिति को छोड़कर, फेडरल स्ट्रक्चर कमेटी को छोड़कर सभी समिति में अंबेडकर शामिल किए गए। और उसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट जो समिति था वो था माइनॉरिटी कमेटी। माइनॉरिटी कमेटी में काम करते हुए वो इतना इम्पोर्टेंट था कि प्रीमियर मैकडोनाल्ड खुद उसकी अध्यक्षता कर रहे थे। इस कमेटी में काम करते हुए अंबेडकर साहब ने जो सबसे बड़ी उपलब्धि की वो था डिक्लेरेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स को उसमें शामिल करना, जिसके द्वारा उन्होंने डिप्रेस क्लासेस के सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक, धार्मिक, नोट कीजिएगा, सब पहलू उन्होंने प्रोटेक्ट करने की कोशिश की। तो ये जो है अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने की दिशा में, डिप्रेस क्लासेस को उनके हक दिलाने की दिशा में ये बहुत ही महत्वपूर्ण कदम था। अगले एपिसोड में हम बात करेंगे कि माइनॉरिटी सब कमेटी में रहते हुए उन्होंने जो मेमोरेंडम दिया उसमें क्या-क्या प्रमुख बातें थी। पेज नंबर बता दूंगा, डिटेल्स आप पढ़ लेना, लेकिन उसमें के हाइलाइट्स मैं अगले एपिसोड में लेकर आऊँगा। तब तक साथियों, मेरी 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 इच्छा सिर्फ ये है कि आ, मैं जो पढ़ता लिखता हूँ, जो सोचता हूँ, कम से कम एक छोटे से 10-15 मिनट वीडियो बनाकर आप, आपके सामने पेश करूँ। यदि यह विमर्श अच्छा लगे और आपको लगे कि नहीं ये सुना और सुना जाना चाहिए, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें, लोगों को भेजें, सुने और सुनाएं। लाल की क्लास में आप सबका स्वागत है। आ, मैंने नाम लाल की क्लास इसलिए रखा है कि मैं टीचर हूँ और थोड़ा सा ये टर्मोलॉजी फिट बैठ रहा था, लेकिन आप सब पढ़े लिखे लोग हैं, सब समझदार लोग हैं। मुझे आपको कोई लेक्चर नहीं देना है, लेकिन जो पढ़ता लिखता हूँ कम से कम आपसे साझा करूँ, यही कोशिश है, यही उम्मीद है। साथियों, मैं सोशल मीडिया के और मंचों पर भी हूँ, फेसबुक पे, ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे भी हूँ। फेसबुक पे आप देख सकते हैं रतन लाल टाइप करें, ट्विटर पे आप रतन लाल 72 टाइप करें, और इंस्टाग्राम पे doctor doctor dot Ratan dot Lal ये टाइप करें, हम आपसे वहाँ भी मुलाकात होगी। शुक्रिया साथियों, जय भीम। उम्मीद है कि आप आपको ये एपिसोड अच्छा लगेगा और अगले अगले जो वीडियोस बनाएंगे उसमें जो First Round Table Conference है उसमें माइनॉरिटी सब कमेटी ने क्या क्या रिकमेंडेशन दिए, उनके महत्वपूर्ण रिकमेंडेशन पर चर्चा करेंगे। शुक्रिया साथियों, जय भीम। मुलाकात होती है अगले एपिसोड में। शुक्रिया, थैंक यू.
साथियों, आंबेडकरवादी पत्रकारिता करने वाले नेशनल बहुजन मीडिया को स्थापित करने में The Shudra की आर्थिक मदद करें। आप सीधे हमारे अकाउंट नंबर में मदद भेज सकते हैं। Beneficiary Name है The Shudra, अकाउंट नंबर है triple two triple three double zero nine four six eight nine three five seven. IFSC code है RATN0VAAPIS। ध्यान दीजिए, IFSC कोड में RATN के बाद 0 है, ओ नहीं। बैंक का नाम है RBL और ब्रांच है Mumbai.
आप हमें eight five nine five seven nine four two two four eight Paytm पर यूपीआई के जरिए भी अमाउंट ट्रांसफर कर सकते हैं। पेटीएम, गूगल पे और फोन पे के लिए हमारा एक ही नंबर है eight five nine five seven nine four two two four. जय भीम, जय भारत।
चर्चा करेंगे। शुक्रिया साथियों, जय भीम। मुलाकात होती है अगले एपिसोड में। शुक्रिया, थैंक यू.